मैं मुख मंत्री से अपील करता हूँ किवाएं और अपनी बातें आपके सामने रखें मुख मंत्री जी मैं इस मैंज के माधम से पुना सिरिया रवानी जी से अपील करना चाहता हूँ अपनी जात्रा को अस्थगीत कर दें अस्थगीत करके वो दिली वापस चले जाएं जेशित में अगर इंसान ही नहीं रहेगा इंसान नहीं रहेगा तो मंदिर में घंटी कौन बजाएगा या कौन मा जाएगा जब इंसानियत पस्खत्रा हो इंसान नहीं रहेगा तो मस्जिद में इबादत कौन देने जाएगा 24 गंडा मैं निगाह रखा हूँ हमने अपने सासन के तरफ से अपने तरफ से पूरा उनकी सुरख्षा का भी बेवस्था किया लेकिन दूसरे तरफ हमारे सामने सवाल है अगर एक नेता और एक परधान मंत्री का जितना जान का कीमत है उतना आम इंसान का जान का भी कीमत है हम अपने राज में मतलब दंगा फसाद को फैलने नहीं देंगें जहां फैलाने का नाम लिया और जहां बवेला खड़ा करने का नाम लिया तो फीर हमारे साथ चाहें राज रहे या राज चला जाए हम इस पर कोई समझाता करने वाले नहीं है लोग कहते हैं कि आप अदालत का फैसला क्यों नहीं मांते? अदालत क्या इस बात का फैसला करेगी यहाँ पर राम का जन्म हुआ था कि नहीं हुआ था? आप से तो इतनी आशा है बीच में मत पढ़ो रास्ते में मत आओ क्योंकि ये जो रथ है लोक रथ है जरता का रथ है जो सोमनाच से चला है और जितने मन में संकल पकिया हुआ है कि 30 अक्टोबर को वहाँ पर पहुंच करके कार सिवा करेंगे और मंदिर वहीं बनाएंगे उसको कौन रोकेगा कौन सी सरकार रोकने वाली है गुरी इवनिंग ने हेडलाइन्स